आदरणीय प्रमोद तिवारी जी, मेरे प्रिय मित्र, परम मित्र सलाउद्दीन जी, देश विदेश से नामचीन कवि कवयित्री और मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज इस गणतंत्र दिवस के उपलक्ष्य पे आप लोगों के सामने उपस्थित होने में मुझे जो हर्ष का अनुभव हो रहा है और ख़ासकर इस मुशायरे में आज सलाउद्दीन ने जो मुझे निमंत्रण दिया है उसकी वजह से यहाँ आकर जो मैं खड़ा हुआ हूँ उसमें जो मुझे प्रसन्नता हो रही है उसका मैं बखान नहीं कर सकता हूँ। हज़ारों हज़ार लोग होते हैं जो मुशायरे में आना चाहते हैं, उसको सुनना चाहते हैं। कई सैकड़ों लोग होते हैं जो मुशायरा करना चाहते हैं, पर उन्हीं सैकड़ों में से एक ही आदमी होता है जो इस इतने बड़े पैमाने में आयोजन कर सकता है, और वो हैं हमारे सैयद सलाहुद्दीन जी। मैं कई एक साल पहले आया था और जिस महीने आया उसी दिन इन्होंने आयोजन कर डाला था और मैंने देखा कि उन्होंने मुझे आते ही निमंत्रण तो दे दिया, उसके बाद गायब हो गए। और जब कई दिनों बाद अचानक इनका दर्शन हुए तो मैंने पूछा, भाई सलाउद्दीन साहब ये मुशायरा हो भी रहा है कि नहीं हो रहा है? तो उनके चेहरे पे पशु पेशो पेश मतलब पशुपेश में थे, आंखों में आंसू थे, क्योंकि एक पारिवारिक त्रासदी के शिकार हुए थे। पर उसके बावजूद भी इन्होंने कहा कि मैं तेरह साल से बारह साल से मुशायरा कर रहा हूँ और ऐसा नहीं हो सकता है कि मुशायरा ना हो। तो इतने दुख के बावजूद भी इन्होंने इतना बढ़िया आयोजन किया था, तो I think इसके लिए हम लोगों को एक बार उनके लिए ताली बजानी चाहिए। आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, आपका और आपकी टीम का, जिन्होंने देश के हज़ारों मील दूर यहाँ पर देशभक्ति की भावना को प्रज्वलित किया हुआ है। और बड़ा गर्व होता है ये देख के कि हमारे पास अलाउद्दीन और आप सब जैसे लोग हैं जिनके वजह से हर साल हम लोग गणतंत्र दिवस को याद करते हैं, उस संविधान को याद करते हैं जिसको देखकर कभी-कभी लगता है कि ये क्या संस्कृति होगी हमारे देश की, जिसने ऐसा गण ऐसे संविधान को जन्म दिया है कि अमेरिका से पहले हम लोगों ने हर एडल्ट को एक वोटिंग अधिकार दिया था, अमेरिका से पहले। तो ये कुछ चंद शब्दों के साथ ही मैं आ, मैं देर से आया ज़रूर हूँ, मैं कोशिश करूँगा कार्यक्रम मेरी वजह से देर ना हो और समय पर आगाज़ हो। धन्यवाद आप सब लोगों का।